मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि D name के जातक एवं C नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इनका वैवाहिक जीवन, दाम्पत्य जीवन कैसा होगा।
मित्रों, आपको बता दें कि C नाम के लोग बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। इन लोगों की बुद्धि बहुत ज़्यादा तीव्र होती है, जिसके कारण इस नाम के जातक D नाम के लोगों के कार्यों में, D नाम के लोगों के जीवन में बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप करते हैं, जिसके कारण इन दोनों के संबंध में इनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। मित्रों, C नाम के लोगों का चरित्र दोहरा होता है, जिसके कारण D नाम के जातक अपने दाम्पत्य जीवन में, अपने प्रेम जीवन में बहुत ज़्यादा चिंतित होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो D नाम के लोगों को अपने संबंध में C नाम के लोगों के सामने समर्पण करना होगा। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप दोनों के संबंध में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। मित्रों, इन दोनों के बीच में अनुकूलता की कमी बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण इन दोनों के आपसी संबंध में इनको समस्या का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ता है। मित्रों, D नाम के जातक किसी भी मामले में कार्रवाई करने में बहुत ज़्यादा विश्वास करता है, लेकिन यदि C नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक कार्रवाई करने के बजाय सिर्फ शब्दों में बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि C नाम के लोगों की हाजिर जवाबी, इस नाम के लोगों का हास्य एवं बुद्धि, इन तीन चीज़ों से D नाम के जातक C नाम के लोगों के प्रति बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं एवं इसके बदले में D नाम के जातक C नाम के लोगों को अपने संबंध में स्थिरता एवं गहराई प्रदान करता है। मित्रों, D नाम के जातक एवं C नाम के जातक, इन दोनों के गुण
एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध सामान्य होगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब।
तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।